नवस्ते दोस्तों पिश्टर लेक्चर में हमने बात किती विकास और व्रध्धी का अर्थ और विकास व्रध्धी में क्या अंतर होता है विकास की विश्ष्थाई क्या होती है लेकिन हम आज बात करेंगे विकास व्रध्धी को प्रभावित करने वाले कारक वैसे तो विकास के लिए कितना आवश्य है वैसे ही हमारे मोजन में विसम संतुरी ताहार कहते हैं हमारे मोजन में नीम दुरुप से कैसा स्वस्त्त रहने के लिए जीवित रहने के लिए पोशिन के आवश्यपता में शारीक विकास के दरश्टी से पोश्य और महात्पूर्ण है पौशन परिवर्थित नहीं होता है परिपक्व अंकुरिट होने के लिए बहुत सारी शीटों की रिक्वार्मेंट होती है जिस प्रकार बीच को manvars and fertilizers जिसे हम खाद और उर्वरक बोलते हैं उसके प्रड़त परती है एक व्रक्षे विशाल व्रक्षे को परिवर्थेत होने के लिए उसी प्रकार शरीर कि सिभी बालक की बुद्ध या बहुति क्षम्ता के भिंद्ध शम्ता उसके विकास के दिने पहलू ओ उर्परवाउटकी नियुक्त है एले मालने जीए कोई बच्छा तेज बुद्धी वाला ला है उसका ने तेश गतीत होगा किसी भी बालक की बुद्धी की शम्ता ये बुद्धी के आधार पर हम उसके विकास का मिजर्मेंट कर सकते हैं और कहीं ने कहीं अग मंद बुद्धी वालक जो होगा उसका विकास प्रभावीत होगा उसी बुद्धी की वज़़सर परिशनों के पश्चात ये निश्कर्ष निकाला गया है कि तीवर बुद्धी वाले बालकों के विकास मंद बुद्धी वाले बालकों की विकास की दुल्ला में शिक्र होता है कहने का तत्पर यह है कि जो तेज बुद्धी वाले या तीवर बुद्धी वाले बालक होते हैं में परिफक्वता और विखास मंद बुद्धि बालकों की तुल्णला में मैचृरीटी मंद बुद्धि बालकों में इसका अबहाव रहता हैagne उसे चीज को समझने में सीखने में टाइम लगाते हैं समय लगाते हैं तीसरा होता है प्रजाती प्रेस विज्ञानेकों के उनसार प्रजाती भिन्नता से विकास प्रभावित होता हैं विज्ञानेकों का मानना है कि एक प्रजाती के लोग दूसरी प्रजाती को लोगों से न पजाती कि लोगों से बिलकुल बिन होते हैं युश वह विश मैं हो चाहिए और रहें सेहरं मिंहों चाहिए युद्ध स्व aç कि समय विकास हर पहलू में वह अ विकेसे और कि इस चीश को नहीं बात के वस्ठाओं की वीमारी यह उतना अगातो का बालक के विकास और पर्भाव पड़ता है का बचपन की गंबचा product की विमारी यो और मांसिक आगातों का दूस्प्रभाव बालक के शारिक और मांसिद विकास पड़ता है बच्पन की कोई चोट लगी हो या बच्पन से कोई डेसीस हो या इंज्यूरी हो तो वो बवेश्य में हमको दिखाई दिया सकते हैं इसके अपरी जो बालक स्वस्थ रहता उसका विकास सामय नढ़न से होता है और सही समय पर शारीक और मानसी परिपक्वता प्राप्त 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 कुछ बालक बीमाय के कारण शरीर की मैचुरीटी को प्राप्त नहीं कर पाते हैं घर का वातावरन फैमिली इनवार्मेंट पिशले शर्म में बात करें थी कि घर के वातावरन का प्रभावी बच्चे की जीवरों पड़नता है तो घर का वातावरन किस प्रकार से विकास प्रभावित करता है घर का पारिवारी वातावरन कई रूपों से बालक के विकास प मइं परिवार कार Thailand या फिर छोठा परिवार है पाल कि इस प्रकार से पोशन दिया जा रहे जा रहा है जसा पर Nagवर परिवार का गर गाराम में अभ फिकास रूर्दी में साये हुरता है look me हमारे विकास रुद्धी के लिए कई मावलों में कोड़ोसी भी हमारे जिम्मेदार होते हैं। जरूरत बातवरं के विकास के बढ़ने में घर वाले ही जिम्मेदार होते हैं। आज पास का वातवरण भी उसके विकास को बढ़ाया कम कर सकता है अधि आज पड़ोस अच्छा है खेल के साथी और मित्र अच्छे हैं तो बालक में अच्छी सामाजीता का विकास बता है इसके उपरित अगर आज पड़ोसी खराब है बालत बूरी संगत पढ़कर बाल अप बालक स्कूल जाते हैं विध्याले के द्वारा बालक को विविन्य चेत्रों में सीखने का परियापत तो होता है हर प्रकागा के एक्टिविटे सेखने के मिलती है विकास परीपकवता के सास्था शिक्षण का भी परिणाम है शिक्षण से भी विकास होता है अधि विध्य अच्छा होता है तो बालक को पर्यात्व शिक्षिन दिया जाता है कि विवार और ग्यान से बालकों को सित्रुमन की विकास करता है तो बालकों को विकास होता है इसलिए विद्धहले का वातावरण भी ठीक होना जोरूरी है प्रत्येक देश और समाज की अपनी संस्कृती उती जिसके अनुरूप प्रत्य कर्वार अपने बालंगों को विकास अपनी संस्कृती के नुरुप होता है जैसे संस्कृति होगी परीबार व 앞에 एसा ही परेंट पोष् mater rare पर? उदारद के लिए भारत थी और पाश्चात्ति संस्कृति में काफी अंतर पाइयतता है बात और सट्रत करें पाश्चात्य नेड़ने नहीं लेपाता इसे प्रकार से पास्चात्र, संसर्त, भाध्य, संसर्ति में भी अंतर पाएदिए उसके बादे आनुवान शिप्ता है रेडिक्टी हमानुवान शिप्ता की बात कर चुके और इसी प्रकार निरंता रूप से पीडी दर पीडी पीडी अपने लक्षण ट्रास्पर करते रहे हैं सभी प्राणी अपना रंग रूप कद काथी लंबाई अन्य शार्जिक विश्चताएं और बुद्धी तर्क लॉजिक और इस्म्रती अब अनुभन्शिकता वाधियोंगा मानै ऐसे मोण विग्यानिक जो lock रूप करते हैं उनका मनना है कि जैसा बीज होता है उतकी किस्म की फसल बी वैसी होती ही अठाथ जैसे अ मात्था होता है हैं बचे भी वैसे दूस्ताम स्वश्त होती प्रतिवर्ण शारिक और मानसी दुरुबन माता पिता की संतान दुरुबन को रशका होती है लेकिन कई मायनों में शीज गरद भी होचुते हैं उसके बात करेंगे गरंथी स्थाराव् – ग्रंथों की बात करेंगे हमारे इसके जो होती है वह ए अन्ता इस्तारावी जितने सारे हर्मोन होते हैं जो हर्मोन कि ये सफ्यार है मैं कि हमारे सारी अंता इस्त्रावी घंठ्रीय जए कि बात की हम ने के इन ये स्प्राव ये सीकेशन इसप्राव मतलब इस्तरावीतों वहाई निकलना ये फ्रकार ग्र 17 जो ही हमारे इसका इस्तरों पर पालक मूड बुद्दी को ऑना गाfull कि इसका इस्तरों अधिक होने पर थारेक्सिन अधिक मातर में खूं में मिलता है इससे विद्धित जोसीर कि जयंता है पुरोषण मुझ्रों का हर्मने पुरुशों में पुरुशत्वyorsun करता हैं इसका इस्ति हो इस्तिराओ किशोर अवस्था में अधिक होने बच्चम लेंगी कrirे टास करता है लच्चों वे लेंगी विकास होना लगता है कि इस्तिराओं कम अधिक विक्सत करते हैं इस्तिरत्वा गुण जो होता कम याधिक क्यونच विक्तवालक से हुम्मोन के ज्यादा सत्रावित होने से भी हम कई सारे लक्षण भिनता देख सकते हैं इसकार कुछ हार्मोन ऐसे चात्건06 इस प्रभावیत करते हैं इस होने वाली बिमारियां उससे प्रवाइद करते हैं तो भी कई प्रकार की व्रद्धी और विकास के चरण रूख जाते हैं कि गर्बा वस्ता में मां को होने वाली कई घाते बिमारियां बालक के मांसिक और शरीरिक विकास को प्रवाइद करते हैं साथ ही जन्मा के बस्चाइब अगर बालक किसी रोग से ग्रस्त हो जाता है तो उसे ठीक से लाइने पड़ता है कुछ चीजा आनुवर्शन जनती है मां के गर्भ से कई बिबारी जन्मा ले लेती है और मां की गर्भा में का सीधा अथर बच्चे पर पड़ता है और मांसिक विकास अवरुद्ध हो जाता है कि यह वच्चे ने कम बिमारी होती है वे शार्रीक रोप स्वस्त होते हैं बिमारी का भी एक ब्रभाव पड़ता है विद्धी और विकास पर फिर लिंग भेथ जेंडर डिफरेंस लड़के और लड़कियों के व्रद्धी और वि रता द्रड़कियों में बहुत ज़्ल teasing परिवरुत्तान देखने के लंगों बिलेते हैं इसी प्रकार से इस चेप्टर में हमारी और टॉ भी कास और नितृम का अंतर में विकास अब अगले वीडियो में हम अगले शेप्टर की और रूप करेंगे तब तक के लिए धन्यवाद